दोस्तों, आजादी के बाद से ही Pakistan लगातार भारत के टुकड़े टुकड़े करने में लगा हुआ है। उसके सामने आप देखिए पीओके में, जो कि हमारा हिस्सा है, वहां पर लोग पाकिस्तानी सेना का, सरकार का, सबका विरोध कर रहे हैं। बिजली के बिल हम नहीं भरेंगे, इसका आंदोलन चल रहा है। तो ये सब देखकर हम लोग क्या कर रहे हैं? हम लोग हाथ पर हाथ धरकर बैठे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि एक दिन ऐसा आएगा जब पीओके के लोग आंदोलन चलाएंगे और पीओके अपने आप भारत में मर्ज हो जाएगा। दूसरी तरफ लोगों का कहना है कि Modi साहब ने पीओके में मिलिट्री एक्शन के जरिए फिर से कब्जा स्थापित करना चाहिए। दोस्तों, ये दूसरा विकल्प हालांकि अच्छा लगता है, लेकिन इससे एक और बेहतर विकल्प हो सकता है Pakistan में चल रहा जो विद्रोह है उसको भड़काने का। और इसके लिए हमें कोई आतंकियों को पालना पोसना नहीं है, एक छोटी सी चीज करनी है जो कि एनीवेज हमें आज नहीं तो कल करनी ही पड़ेगी। पाक अधिकृत कश्मीर के लोगों को बिजली नहीं मिल पा रही है, जो मिलती है वो बहुत महंगी है, ये उनकी समस्या है। तो उनके सामने विकल्प क्या है आज की डेट में बिजली की अल्टरनेट सप्लाई का? आज की डेट में अगर भारत चाहे कि हम सस्ती बिजली पीओके के लोगों को दें तो इसके लिए हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क नहीं है। कम से कम एलओसी तक हमारे बिजली के खंभे गढ़े हों, इसकी व्यवस्था भी नहीं है। तो दोस्तों, जबकि पाक अधिकृत कश्मीर में पाक विरोधी आग जल रही है, तो भारत ने उसमें पेट्रोल डालते हुए तत्काल प्रभाव से ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कम से कम अपनी तरफ से खड़ा करना, तुरंत चालू करना चाहिए। हमने पीओके के लोगों को ये बताना होगा कि भारत कोई खाली पीली बात नहीं कर रहा है, हमारे पास उनको सस्ती बिजली मुहैया करवाने की क्षमता है। एक बार जहां पीओके के लोगों को ये बात पता लग गई तो जो विद्रोह आप देख रहे हो उसकी तीव्रता दस गुना बढ़ जाएगी। लेकिन दोस्तों, साथ में Modi साहब से आग्रह है, पीओके के लोगों को बिजली का कनेक्शन देने के पहले आप ये सुनिश्चित करवाइए कि पीओके के लोग ये स्वीकार करें, वो सनातन धर्म से कभी ना कभी कन्वर्ट होके मुस्लिम बने। ये वास्तविक हिस्टोरिकल फैक्ट है, इसे वो स्वीकार कर लें। वर्तमान में उनकी पूजा पद्धति क्या है, वर्तमान में वो क्या करते हैं, ये सरकार का विषय नहीं है। उसके बाद ही उन्हें सस्ती और वाजिब दरों पर बिजली मुहैया करवाई जाना चाहिए। अब दोस्तों, आप में से कुछ लोगों का कहना हो सकता है कि अगर हमने ये किया तो Pakistan भड़क जाएगा। तो हमारा कहना है कि भड़क जाए भैया, भारत अपनी जमीन पर खंबे गाड़ रहा है, अपनी जमीन पर तार बिछा रहा है। Pakistan के पेट में दर्द होता है तो होता रहे। आज तक Pakistan भारत में लगी हुई आग को भड़काता था, लेकिन अब समय आ गया है कि हम Pakistan को उसी की कड़वी दवाई पिलाएं। और दोस्तों, पूरी तरह संभव है कि सिर्फ भारत के द्वारा ये इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किए जाने के दौरान ही पीओके में जबरदस्त विद्रोह हो और पीओके भारत में मिल जाए। अगर ऐसा हुआ तो Modi साहेब बिना बंदूक किए गोली चलाए, बिना खून खराबा किए पीओके को भारत से मिलाने में कामयाब होंगे। भारत ने पाक अधिकृत कश्मीर में बिजली सप्लाई करने के लिए ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तैयार करना चाहिए अथवा नहीं, आपका क्या विचार है? इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। दोस्तों, पिछले सैकड़ों सालों में पहले मुगल, फिर मिशनरी और अब लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम का हमारे खिलाफ हमला चल रहा है, जिसमें दिखाया जाता है कि हिंदू लोग तो भैया जी दकियानूसी पूजा पाठ में, कर्म कांड में लगे रहते हैं, इनका साइंस से, विज्ञान से कुछ लेना देना नहीं है। जबकि दोस्तों ये वास्तविक सच्चाई है कि ज्ञान के स्वरूप गणपति महाराज की हम सबसे पहले पूजा करते हैं। साथ में आंकड़ों के माध्यम से महालक्ष्मी जी हम सभी को साक्षात और सजीव रूप में मार्गदर्शन देती हैं। आज ये जो अमेरिकी लोग हमें डेटा साइंस की बात समझाते हैं, वो हम भारतीय सदियों से करते आ रहे हैं। डेटा के माध्यम से महालक्ष्मी जी ने हम सभी का मार्गदर्शन हमेशा से किया है। इसलिए दोस्तों, आंकड़ों के माध्यम से महालक्ष्मी जी का आदेश पढ़ने की कला सीख लीजिए। और दोस्तों, यदि हम नहीं सीखेंगे तो लेफ्ट लिबरल और कम्युनिस्ट हमेशा हमें गालियां देते रहेंगे कि ये लोग तो भैया अंधभक्त हैं, दकियानूसी हैं, पाखंडी हैं और तंत्र मंत्र में विश्वास करते हैं। इसलिए दोस्तों, आप में से जो हमारे विद्यार्थी हैं वो आगामी 22 सितंबर से 6 अक्टूबर के बीच महालक्ष्मी व्रत के दौरान अपने अपने कोर्सेज का अध्ययन पूरा कीजिए।